आज हम लोग अपने 2023-2024 के इस एकेडमिक येर के पहले चेप्टर की बारे में प्लास 10 में अर्थमेटिक प्रोगेजन को पढ़े गए इस प्लास 10 के अर्थमेटिक प्रोगेजन के बारे में आपको समझाएं कि ये आपके लिए कोई नया टॉपिक नहीं है इस टॉपिक को आप पहले भी पढ़ चुके हैं बहुत जूनियर क्लासेज में भी पढ़ चुके हैं जूनियर क्लासेज का मतलब आप कह सकते हैं जब आपने काउंटिंग सीखी होगी तब भी आपने इसको पढ़ा है तो उससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं वैसे भी मा इसको आइफ्य पेश चाहरेंगे, इसको आइंटिफइंस करें इसको सीखेंगे जीतिर में आपको समझें और कर प Где हैं तो अब अर्थमेटिक प्रोगेजिम में हम पहला चीजह पढ़ते हैं जो सबसे पहली चीज़ आपने पुटी लाइफ में सीखिए काउंटी क्या सीखिए बन फूर ट्री 4 5 6 यह नमबर शीखिया हुए आपने यह नमबर आपने सीखिये थैं फिद्धोसी जो आपने सीखिये वो सीखिये थी टेबल पहले सीखिया काउंटी फिर सिखिये आपने टेबल्स, क्या सिखिती है, 2, 4, 6, 8, 10, यह सिखिये, आपने 3 का टेबल पे सिखा है, 3, 6, 9, 12, 15, and so on, यह सारी चीज़े आपने पहले सीखी हुई है, लेकिन आपको यह नहीं पता था, कि यह अर्थमेटिक प्रोगेजन है, क्या है और कैसे पहचानेंगे इसको सीखते हैं, यहाँ पर देखिये, अगर हम बात करें, यह 1 से 2 कैसे आया, तो हमने क्या किया था, इस नमबर में 8 एड किया, और क्या आ गया, फिर क्या किया, हमने इस नमबर में फिर से 1 प्लस 1 किया, और यह नमबर आ गया, इस नमबर में एक एड किया, और एक यहाँ पर प्लस 1 किया, यह आ गया, फिर हमने क्या किया, इसमें एक प्लस 1 किया, और यह आ गया, समय प्लस 1 ही करते जा रहा है, फिर यहां से यहां पहुचें, प्लस 1 किया, तो कुल मिला कि क्या है, हम अगला नमबर जो फाइंड आउट कर रहे हैं, उसमें एक एड कर रहे हैं, एक एड कर रहे हैं, तो जो एडिशन हो रहा है, यह किस नमबर का हो रहा है, एक सिंगल नम कोई भी है उसमें हम क्या क्रें एक वंधर रहा है और हमें क्या मिल ला है नेक्स नंबर मिल ला है यही हो रहा है लेकर रहे है ज़रा किसमें आये इसमें हमने क्या किया हुआ है इस नंबर में हमने 2 प्लस किया है और यहां से यह नंबर मिल गया इसमें फिर हमें 2 एड़ कर दिया यह मिल गया इसमें फिर हमें 2 एड़ कर दिया यह नंबर मिल गया इस तरह से हमको आगे के भी नंबर मिलते चल रहे हैं कि यहां पर जाए नंबर वन जो भी पहला नंबर ए उसमें एड़ कर रहे हैं और नेक्स नंबर ले ले रहे हैं नेक्स नंबर आजा रहा है अब आज आँ यहां पर इसमें हमने क्या किया प्लस 3 किया, इसमें क्या किया, प्लस 3 किया, इसमें क्या किया, फिर से हमने प्लस 3 किया, तो देखिए 3 में, 3 में 3 एड किया, 6 आ गया, 6 में 3 एड किया, 9 में 3 एड किया, 12 आ गया, 12 में 3 एड करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, 15 मिलेगा, तो यहां पर हमने क्या किया, नमबर 1 में हमने क्या किया तू जग है 3 एड़ किया और नेक्स नमबर यहां पर यह समझने वाली बात है कि हम जो नमबर पहला नमबर है उसमें एक कोई इस तरह के पैटर्न को हम क्या कहते हैं अर्थमेटिक प्रोगेशन कहते हैं यह है आपका अर्थमेटिक प्रोगेशन मतलब अगर हम बात करें कि इसमें हमको next number निकालने के लिए उसमें एक fix number बार बार add करना पड़ रहा हैं एक fix number को बार बार add करते जा रहा हैं जो हम add कर रहे हैं वो हमारे पास नया number दे दे रहा हैं एक नमबर था उसमें हमने एक फिक्स नमबर एड किया और क्या हुआ नया नमबर मिल गया फिर हमने जो नमबर आया उसमें फिर वही फिक्स नमबर फिर एड किया नया नमबर मिल गया फिर हमने उसमें क्या किया एक वही फिक्स नमबर एड किया अगले नमबर लेते जा रहे तो यहाँ पर क्या है अगर आप इस पैटन को समझें तो क्या कहेगा क्या कि इन सब में क्या है ये ये और ये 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 तीनों चीज़े क्या है जो हम एड कर रहे है वो कॉंस्टेंट है और इसी कॉंस्टेंट को हम लोग क्या बोलते हैं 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 क्या एक किसी भी arithmetic provision का क्या कहलाएगा common difference कहलाएगा अब आगए common difference आपको clear हो गया इसको उन्हे common difference बोल दिया अब हमारे पास आ गया वापस इस पर चलते हैं यहाँ पर one क्या है, two क्या है, three क्या है इस series के पहले time है न इसको क्या बोला, first term क्या बोला गया, first term of AP क्या बोला गया, first term of AP इनको क्या बोला गया, first term of AP यह AP का पहला term है, जो सबसे पहले लिखा जाएगा उसको हम क्या कहेंगे, first term बोलते हैं क्या बोलते हैं, first term बोलते हैं तो एपी का यह तो just कि एपि क्या है है और से हमलिक मिलती है डहुड यहीं करोगे तो इसुरिस हो जाएगी हम तो कॉसोरी चेंज की किया the और वडिखो यह ब्लव कॉमन डिफेरेंस शेंट हैं यहां इसी में इसी अब थोड़ा सा और बताते हैं हम को ही लेके चलते हैं हमारा क्या है थे हमारा वन है यह हमारा फस्ट लेकिन क्या है हम सीडी चेंज गरते हैं हमने एक बार कॉमन कामन डिफरेंस कितना ले लिए वन ले लिए लिए सीधी क्या ले लिए लगा मिलेगी कि यहां पर सिरी क्या मिलेगी इस आएगा तो इसो ऐसे करएंगे कूछा कर यहां से करेंगे प्लस भणक्राइब lyn बाटोने जांगे हीला, जिए प्लस वन वन गोगिमेसी इसतरह स्वाइबिख प्लस और सरुस एड्लेग यहां तो नहींतर ही यहां पक्रों ओन नटीयन वन जान आउप एगा कला है यहां पर किया रहना है इसमें प्लस टू एड किया तो कितना आ गया इसमें प्लस टू एड किया तो ना गया इस तरह से यह स्रीज बनती चलिए घरिए टो हमने देखें कॉमन डिफरेंश चेंज किया स्री चेंज होंगी कि अब हमने क्या किया फिर से one फ़र्स्ट हम वह है लेकिन अब हमने क्या कर लिया प्लस-3 किया तो जब 10 इसमें प्लस 3 एड़ कर देंगे तो क्या आएगा 30 तो इस तरह से यह भी सिरीज अलग बढ़ेगी तो हमने common difference change किया series change होगी common difference नहीं change किया series change नहीं होगी ठीक है तो change करने वाला factor कौन सा है common difference first term अगर change होता है तो first term ही change होगा ना अगर हमने first term टू लिख दिया असमें 111 कर रहा है तो 23456 तो मिलेगा ना यहाँ पर फिर्स टम चेंज होगी यहाँ पर फिर्स टम की दें थ्री लिख दें तो बाकी दूसें वही रहेगा तो इसी तरह क्या होगा तो first term अगर change होता है तो उसे series पूरी change नहीं होती है sequence वही बने रहते हैं केवल series का first term change नहीं रहता है अब हम कहते हैं कि जब series की अब general बातें करते हैं तो आपका पढ़ा हुआ सब इसमें मुझे आपको केवल याद दिलाने की जरुवत थी यह चीज आपने सीखी हुई है आप भूले नहीं है यह आपकी सीखी हुई चीज है तो अगर हम किसी भी AP के बारे में पढ़ते हैं AP में पहली चीज आती है इसको कहते हैं first term क्या कहते हैं first term करते हैं तो किसे डिन्व िलो करते हैं if sevi जब कॉमन डिफरेंस की बात करते हैं common difference कि बात करते हैं तो इसको किसे और जनल है ठीक हैं और जब हम बात करते हैं term की वंग टम की बात करते हैं तो उसको लिखते हैं ए आई क्या लिखते हैं ए आई और आई की वैलू क्या हो सकती है वार्ण टू थ्री ठीक है लिए आई की वैलू कुछ भी हो सकती है एए-एए मतलब पहला टम एटू मतलब दूसरा टम एएटरी मतलब तीसरा टम एएएफोर मतलब त्सक्राण टम ग्विषाइडन तो टम जो है किस से लिखता है किções कुछ ability सकते हो आप स्मॉल ए यह लिख सकते हो आपको को eighteen भी ले सकते हो ऐसा नहीं है कि जो मैंने लिख दिया वहीं लेना है ठीक हैução मैंने वो चीज लिखी है जो जन्रल बुक्स में दिखती है तक आप पहचान सको कि क्या बता रहे हैं तो पहली चीज तो यह समझो अगर हम लिखते हैं हम क्या लिखते हैं if a1, a2, a3, a4, a5 and an is an ap यह क्या है एक ap है इक कुछ इसलिक दी गई आप से कह रहा है यह ap है तो आप कैसे पहचानेंगे कि यह ap है पहले चीज तो यहां पर पहचाने का तरीका क्या होता है हम निकालते हैं लिखते हैं तो पहला कॉमन डिफरेंस दीवन अगर लिखते हैं तो क्या लिखा जाएगा a2-a1 क्या लिखेंगे a2-a1 इसी तरही टीटू लिखेंगे तो क्या लिखेंगे a3-a2 इसी तरही लिखते दीथी a4-a3 मतलब आगे वाले टम से पीछे वाला टम माइनस करेंगे क्या करेंगे successive term को पहले वाले term से minus कर देंगे successive term को पहले वाले term से minus करेंगे तो हमें क्या होगा respective common difference पता चलेगा word use करना हूँ difference common difference नहीं difference पता चलेगा है दोनों term का difference क्या है दोनों term का difference क्या है यह पता चलेगा common difference नहीं है है यह difference नहीं है यह difference है common difference नहीं है बच्चों ध्याना कि यह difference of terms है दो successive term के बीच का difference क्या है हमने यह निकाला और अगर अब हमें क्या है अब हमें सूचना है है रिजल्ट देना है कि जो दी गई सीरीज है वह एपी है कि नहीं है यह हमें बताना है तो एपी है कि नहीं है अगर इफ यहां पर सूचें इफ इफ डी वन इसकाल टू डी टू इसकाल टू डी थ्री आ जाए अगर यह आ जाए मतलब आप जो तीन का difference निकाला है आपने वह यह आजाए तीन को आपने कालिट किये हैं अइसा निकीन के अलावा भी कर सकते हैं हजारों कर सकते हैं लेकिन क्या है एक जनल सीकोंस देखने के लिए हम तीन निकाल लेते तो अगर हम यह निकाल रहे हैं तो क्या कहिंए हम यह इस एन एपी यह एपी है और अगर इन में से कोई भी एक इक्वल ना आए ऐसा हो सकता है क्या हो सकता है डी वन इसकोल टू डी टू आ गया बट नॉट इक्वल टू डी थरी आ गया या इसी के साथ एक चीज और लिख सकते हैं यह तो एक कंडिशन है या डी वन इस नॉट इक्वल टू डी टू इस नॉट इक्वल टू कोई भी एक कंडिशन इसमें अगर आ जाती एनी वन इसमें कोई भी एक कंडिशन आ जाती है एक्सेट इस अगर इसके अलावा कोई भी कंडिशन आती है वच्चों को क्या होगा क्या होगा इट विल नॉट वी एन एपी यह एपी नहीं होगी यह एपी नहीं होगी एपी की पैचांज करना आ गया हमें कोई भी सीक्वेंस या सिरीज दे दी गई हो तो हम उसमें पहचान लेंगे कि दी गई सीरीज हमारी एपी है की नहीं है हमने लिख दिया कि अग्या कि हूं कि सेवन कि वेल्फ सेवन्टीन इस तरह सेमने एपी नहीं है तो हम चेक करना चाहते हैं कि यह क्या है एपी है की नहीं है तो हमने लिख दिया क्या यह हो गया यह एटू हो गया यह एट्री हो गया यह एफॉर हो गया तो हमने क्या निकाला पहले बीवन निकाला तो दीवन क्या हो जाएगा एटू माइनस एवन क्या हो गया यह 7 माइनस 2 इक्वल टू 5 पहले हमने निकाला दीवन क्या हो गया यह दीवन एक्वर माइनस क्या हो गया यह कितना हो गया यह इसी तरह देशवर हो गया है इसी तरह दीवन पर दीवन एकल टू बडीटी यह चीज यह reflect करती है यह AP है यह AP है ठीक है यह क्या reflect करती है यह दी गई series AP है ठीक है इसी तरह इक कोशन और इतने ज़रा देखो फूर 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 यह लिखा हुआ है यह एक AP है कि नहीं है इसको पहचानते है यह AP है यह नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे बच्चों पहले हम नाम देंगे ठीक है हमने क्या दिया नाम दिया ठीक है जा नाम दे दिया A1, A2, A3, A4 यह क्या क्या लाते हैं यह सारे के सारे क्या है यह क्या है यह क्या है यह AP के टर्म क्या लाते हैं अब इन टर्म का हमको क्या निकालना है तो बच्चों देखो फिर A1, B1 निकालेंगे तो क्या करेंगे A2 माइनस A1 करेंगे तो A2 का मतलब क्या हो गया तो कितना आएगा ये ऐंसर रूटार, यहां पर बच्चों कन्फियूज हो जाते हैं बच्चे कन्फियूज हो जाते हैं भूले रूटार कैसे मायनस करें तो जहां पर वी एक जैसे रूट हो तो उनको रूप मारिये, सबसे बड़ी अबात, उनको कि दो कि ब दो वब और अपटा है मैं वब पाधे पुप दो पाधे कि दो किस का पूना ए? कि बात करो बोलो क्लास ले रहे हैं जुब कर रहे हैं कि तो इसमें क्या है कि जब कभी भी आपके पास ऐसे रूट नजर आने लिगी जैसे है बना है कि अ कि अ कर दो कर दो कि प्रश्ण तो ऐसे प्रश्ण में क्या करते हैं पनों यह प्रश्ण है इसमें आप दो रूप भी हर चेंट तो ऐसे रूप टू आप रूप अली से माली लिज्य क्या है खाएं तो अब फिर निकाला असान काम हो जाएगा आपके लिए romance in मा vorher launches यए मोन कर दो एायगा मैं यहान को भुप स कड्या मासे माइनस कर तो तो प्राइब का है आप इस में बड़ा सिम्पल का जनल लो पो वर मिसके जगे पहरू तू क्या कर लें ए मांगतू क्या होगा एंग रिये फ्वोर एंग तो नह menorih कि यह क्या कर लेकिते क्या होगा दीवन क्या हो जाएगा 2929 ए माइनाज दर्या आगा एक किसके बराबर ग्रोंप तू है इसी तरह रोड़ है किसके अरबर आपक है इसी तरह दही निगाए बदध दलया सु criterion ऐसे सब्सक्राइब ब lattice इसक्वर्ड चांवर एक तो यह क्या है इसमें इसमें आ रहा है इसमें आ रहा बिटा दी वन इसक्वल टू डी टू इसक्वल टू डी थ्री यह क्या है एक है ना एक हो गई यह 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 भी एक है अब एक मज़दार चीज और दिखाते हैं जरा देखो अब हमने लिद्धिया तू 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 अब आप से पूच रहें बताओ यह एक है कि नहीं है तो जब एप एफ तो फिर बहुत काम करेंगे क्या करेंगे एवन है तो एट्री एफॉर एफ़ाइब लितिया है वह क्या निकालेंगे डी वन 2-2 equal to 0 D2 2-2 equal to 0 D3 2-2 equal to 0 तो यहां पर क्या आ रहा है D1 equal to D2 equal to D3 तो is an AB यहां पर भी जवाब आ गया अगर आप इसको देखते हैं तो कह सकते हैं कि यह तो AP है नहीं तो एक ही नमबर बारबा लिखा हुआ लिखा हुआ ना एक ही नमबर बारबा लिखा हुआ है तो यह सिरीज कहा है लेकिन अगर हम by definition जाए common difference अब क्या है same है तो जिनका common difference same होगा तो एपी नहीं होगा तो एपी नहीं होगे यह चीज आपके दिमाग में clear हो जानी सीगे ठीक है अब जड़ा एक प्रश्ट और देखते हैं एक प्रश्ट और देखते हैं प्रश्ट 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 और देखते हैं है कि लिखा हुआ है मांटए ऑला इस अधिय्ट हुआ इस भुछिय्ट कि यह लिखा है और आप से पूछा जा रहा है कि बताएए यह क्या है आप आपका एपी है कि नहीं है अगर इन जनल आप देखेंगे दूर से बोल देंगे कि यह तो रूट है बवाल है इसमें छोड़ दो तुक्का मार दो लेकिन ऐसे प्रश्ण में तुक्का नहीं मालना चाहिए थोड़ा सा पेशिंस रखना चाहिए और इनको थोड़ा स्वाल करन चाहिए जैसे रूट तो रूट रहेगा कि इसको करो और इंटू इसको करो नाइन इंटू इसको करो शिक्स्टीन इंटू यह था हुआ है अब देखेंगे कामन देख रहा है तो यहां से कितना जाएगा तू कामन आ जाएगा चाहर का अंडरूप कितना होता है तू तीन नौ का अंडरूप कितना होता है तू सोला का अंडरूप कितना होता है अब देखों कॉमन डिफरेंस क्या है इधर से इधर कितना है रूट तू यहां से यहां कितना है यहां से यहां कितना है यहां से यहां क्या है तो इसका मतल सब्सक्राइब क्या है तो आपको यह समझ में आ गया अब हम बात करेंगे आपको बता दिया वहएं कॉमन डिफरेंस बता दिया फॉर्स्ट आप बता दिया एपी कैसे 5 यह बता दिया अब हम आपको बताएंगे इन जन्रल में इसके इनध पुल्ह ऑभी कैसे निकालते हैं अबी टूमimento टुमाएम थ प्रम माहारा है अबदा थो आप可 निकालते आफ एन एपी इसी भी एपी का एनक्त्रम कैसे निकालते हैं इस फॉर्मुले को समझते हैं कैसे आया यह फॉर्मुला किस तरह से हमने सूचा तो आपको पता है कि हम ने लिया लेट फॉर्स्ट टम इस बदायत हमने पैरा टम क्या लेते हैं और कोमन डिफरेंस एंड कोमन डिफरेंस कोमन डिफरेंस लिया क्या लिया यहां पर यह एलिया कि यहां यह एलिया और यहां पर कॉमन डिफरेंस के लिए डी लिया ठीक है कॉमन डिफरेंस एंड ले लिया ऐसर रहें पन्लाओं मिल्का में रॉया जिएOh यहां परने किया कर दिए जीरो बेला कि विए अब एजिरो से हम्को और आओ इपने निकालने का तरीका तो बहुता है जो भी आपको नमबर बताया जाए उसमें कॉमन डिफरेंस को एड कर दो क है एक पहले नंबर अदो से अपर डूसी तरह करते हैं जरह दनें इसको matter इसको इंटरपटेशन करते हैं कैसे करते हैं एजिरो तो लिखा यह इसको लिख देते हैं 2-1 कि वहां से आया यह 2 है यह 1 है यह 1 है 2-1 हमने 2-1 कर दो है कि अब आते हैं कि बात करते हैं कि क्या लिख सकते हैं बच्चो अधिक को क्या लिख सकते हैं कि हम दिक सकते हैं क्या बच्चो यहां पर क्या था बैंख ना क्या लिख सकते हैं यह कि इसमें डी जोड़ दिया कि को डाउटव क्या है यहां लिखी हुई एक हुई दो क्या लिख दी है लिख हुई है d add कर दिया, तो क्या आगया, a0 plus 2d, क्या लखा है, a0 plus 2d, यहाँ पे क्या था, 1d, यहाँ पे क्या था, 2d, गेटों सही हा रहा है, इसमें से इसको minus 2d बचेगा, इसमें से इसको minus 2d क्या बचेगा, तो अब अब अभारे पास इसका दूसरा interpretation क्या आ गया, eight जीरू plus three-1 into 1 ? क्या है हम ने जीरो में दो डी जोड़े है जोड़े डो बार कामन विभरेंस झोड़ा पार कामन निकाल थीर्ट मरें लेकिन हम ने उसमें थीर वी तो निकाल ले में दो बार क्या किए है किसमें पहले टम में पहले टम में हमने दो एड कर दिए ठीक है क्या दो एड कर दिए कॉमन डिफ्रेंस इसी तरह जब हम A4 निकालेंगे तो A4 को क्या लिखेंगे A3 प्लस D लिखेंगे और A3 की वैलू क्या है? A0 प्लस 2D यही है? यह किसकी वैलू है? A3 की वैलू है न? यह सामने लिखें हुई देखो और प्लस D तो बच्चा क्या आ गया? A0 प्लस 3D तो यहां पर इसका इंटरफूटेशन अब करते हैं क्या हुआ? A0 प्लस 4 माइनस 1 इंटू D अब जब यहां पर चीज दिखने की समझने की जरुवत है इसको हम लूब समझते हैं यहां पर कितना लिखा है? यहां कितना लिखा हुआ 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 है? यहां पर क्या लिखा हुआ है? यहां पर कितना लिखा हुआ है? यहां पर कितना लिखा हुआ है? यहां पर कितना लिखा तो अगर हम यहाँ पर इनस तं capable निकाल नहीं होंगे तो उसका इंटर्पॉटिशन देखो यहाँ से क्या होगा? जो निकाल लेंग ने जू टम लिकाल ले Louisiana तो क्या होगा हमारे पास? हम तो ऐसे लिखा लेगा प्लस? यहां लिखा it's me is a minus किया और क्या कर दिया डी से मर्टिप्लाई कर दिया को आरा कि क्या हो गया एनफ कम का फॉर्मुला हो गया है जो देफिया है हुए फ्रॉ फ्रॉर्म क्या होता है सबर्म डरसा है कि एपी में अगर दो तरह के डी पॉजिटिव है क्या है डी पॉजिटिव है तो एपी कैसे होगी ग्रोई एपी होगी अगला तम बढ़ा रहा होगा उसका अगला बढ़ा आएगा तो इंक्रीजिंग होगी क्या होगी इंक्रीजिंग होगी क्या होगी ठीक है और अगर डी माइनस होगा तो क्या होगा इंक्रीजिंग में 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 क्या होगा इंक्र और इंक्रीस में क्या होगा कॉमन डिफ्रेंस पॉस्टी होगा एक और नाम देते हैं इसका वो नाम क्या देते हैं एसेंडिंग यह थे कि एसेंडिंग ओडर है क्या है दूसरा क्या पढ़ा हुआ सब आपका डिसएंडिंग एक किसेंडिंग और और यह पो समझाए गया आपको क्लियर और यहां पर यहां पर यूज समझते हैं क्या इस फॉर्मिले का यूज को समझते हैं आप से क्या कह रहा है ज़रा समझेगा Find the nth term of an AP whose whose first term is 5 and common difference is 2 कर रहा है उस AP का nth term निकालिये जिस AP का first term क्या है 5 है और common difference क्या है 2 है तो हमने क्या लिखा हमने A not लिखा क्या कितना है 5 common difference क्या लिखा 2 ठीक है और formula हमारे पास क्या है अनर्टम का अनर्टम का A is equal to A not plus n minus 1 into d यह है तो A n हमको निकालना है अनर्टम यह value कितनी 5 है n minus 1 into 2 तो 5 प्लस क्या हो गया n minus 1 तो यह हो गया आपके पास 2 n plus 3 अनर्टम क्या हो गया बच्चों इसका 2 n plus 3 हो गया इसका अनर्टम क्या हो गया 2 n plus 3 हो गया 2 n plus 3 हो गया तो 2 n plus 3 इसका अनर्टम निकाल गया इसके अलावा आपसे इसी में ऐसे दूसरा कोशन पूर सकता है कि इसका फिफ्थ ट्रम निकालो क्या निकालो फिफ्थ ट्रम निकालो तो यहां पे क्या कह सकता है, कह सकता एक अधर पोश्यन है, find 5th term of AP, NAP whose, what? तो अंधर multiply नहीं होगा, यह है, तो यह किसाद अधर खनी रहेगा, पांस में से दो गया कितना बचा है, फिर्स तर्म, 10 and common difference is 4, कहना आपको 5th term निकालना है, अगर common difference 4 है, और 1st term क्या है, 10 है, तो हमने क्या दिया, बैट? हमने A naught कितना रखा अब चो? 10 है, B कितना रखा? 4 है, अब क्या कहे रहा है, 5th term, यह क्या था, 1st term, यह क्या था, A naught, यह क्या था, V, और यह क्या था, N, यह क्या है, N, तो यह क्या रखा निकालना है, 5th term, फॉर्मला क्या है, A, N is equal to A naught plus N minus 1 into D, तो यह कितना हो गया बच्चों? यह हो गया, A naught कितना? 10 plus N की वैलो कितनी है, 5 minus 1, D की वैलो कितनी है, 4, तो 10 plus 4 into 4, क्या हो गया, 10 plus 60 equal to 26, तो A, यहां पर निकालना, 5, 5, तो 5th term क्या हो गया, आपका 26 हो गया, 5th term क्या, 4 गंजा, 4, 4, 5, 6, 30 निकालना हो, किस क्लाश में बढ़ रही हो? पांच में से एक गया क्या, ब्रेकेट पहले सौल किया जाता है, यही गल्तियां होती है, ब्रेकेट पहले सौल किया जाता है, तो पांच में से एक चला गया, कितना बचा? तो चार बुड़े चार कितना हुआ? यही मिस्टेक होती हैं, एकजाम में कोई नई मिस्टेक थोड़ी नहीं होती है, किसी भी कैल्कुलेशन में बदमास भूल या लखी है, हम इसको बदमास हूल करते हैं, बॉर्ड मास, इस काल बॉर्ड बोर्ड मांस बोर्ड का मतलब तर सबसे पहले ब्रेकेट सॉल्ट कीजिए और सॉल्ट के जाता है डिवाइड सॉल्ट के जाता है नेक्स्ट तो इसका सॉन क्याता है बल्टिप्लिकेशन कि बाइटिंप्लिकेशन फिर क्या सौन क्या आता है एडिशन है फिर क्या सौन क्या आता है सब्स्ट्रेक्शन कि बदमासूल है इसको हम लोग पढ़ाएगा है बदमासूल की तरीके से यह इसको याद रखिए मिस्टेक बहुत होती ही बच्चों की इस रूम को हमेशा याद रखिए प्रुम्ट रखिए तुब एक समरी पर आते हैं बच्चों समरी हमने आज आपको क्या बताई आइडेंटिफिकेशन आप एडेंटिफिकेशन यह बताया फिर्स्ट टम कमन डिफ्रेंज फिर हमने आपको बताया क्या टम आइडेंटिफिकेशन फिर हमने आपको बताया यह एनद तॉ आफ एन एपी यह बताया और आपके साथ प्रॉब्लम्स सेफ करीए तो यह चीजें आज के लेक्चर में हैं और कल इसको आगे बढ़ाएंगे आपको वक्सीट भी दी जाएगी उसको करिएगा थैंक्यूआ कर आपको कर दोड़ाएंगे ने घुराओंगे घर स्रॉब्लम्स कर वक्सानीम्स कर दो हिंट ढ़ि स्तिकर ऱなたे बता होवयशवा़ कर दो हरो है यह कर दोद़ियाक्त्त्तิब्म्स